स्वागत है आपका मेरे चैनल में। तो आज हम स्टार्ट कर रहे हैं जनरल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, ठीक है। तो इसमें मैं बिल्कुल आपको बेसिक से स्टार्ट करूँगा। जैसे कि आप, अगर आपको पता है, आप नाइन्थ क्लास से पढ़ते आ रहे हो, टेंथ क्लास से नाइन्थ क्लास से चीज़ पढ़ते आ रहे हैं कि CHEMICAL REACTIONS क्या होती हैं, ठीक है। तो अगर हम ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की बात करें तो जैसे कि देखो CHEMICAL REACTION, तो CHEMICAL REACTION होता क्या है, उसमें हम क्या करते हैं, symbolic representation of chemical change. जो भी केमिकल चेंज होता है हम उसको सिम्बॉलिक रिप्रेजेंटेशन करते हैं। And every organic reaction has two species. अगर हम हर एक CHEMICAL REACTION की बात करें, जो ऑर्गेनिक रिएक्शन की बात करें, उसमें आपको दो स्पीशीज मिलते हैं। शुरुआत की बात कर रहा हूँ, ठीक है, आपको दो स्पीशीज मिलेंगे। पहला क्या होता है, पहला SUBSTRATE होता है एंड दूसरा क्या होता है, REAGENT होता है, ठीक है। तो पहला SUBSTRATE है, दूसरा REAGENT है। अब ये इसका मतलब क्या है, जैसे मान लो कोई भी CHEMICAL REACTION होती है तो शुरुआत में ऐसे तो नहीं सिंगल रिएक्टेंट ही अपना प्रोडक्ट में कन्वर्ट होता है, उसके साथ कोई तो होता है जो उसके साथ रिएक्ट करेगा तब जाके वो प्रोडक्ट में कन्वर्ट होता है। तो देखो the one which being attacked, SUBSTRATE वो होता है जो कि शांत बैठा रहेगा और उस पर आके कोई दूसरा, आ, कोई बोल सकते हो कोई सब्सटेंस उससे अटैक, उससे रिएक्शन स्टार्ट करता है, ठीक है ना। तो बोल सकते हो SUBSTRATE बिल्कुल शांत है, उसको, अ, जो शांत बैठा होता है जिस पे अटैक होता है वो SUBSTRATE है। And the one which attack the SUBSTRATE, वो जो SUBSTRATE पे अटैक करता है वो क्या होता है, REAGENT, ठीक है, वो क्या होता है, REAGENT होता है। तो देखो मैंने लिख रखा थोड़ा हिंदी में नॉर्मल समझने के लिए, वो जो SUBSTRATE पे अटैक करता है तो वो REAGENT कहलाता है, ठीक है। अब आपको जनरली ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की बात करूँ, जब भी कोई SUBSTRATE के साथ REAGENT अटैक करेगा तो क्या होगा, उसमें ना आपको एक ट्रांजिशन स्टेट, ऐसा नहीं होता कि कोई भी SUBSTRATE REAGENT से अटैक करके डायरेक्ट वो प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाता है, नहीं, वो कुछ समय के लिए बोल सकते हो कि एक कुछ सिंग, मतलब देखो कुछ रिएक्शन तो होती है सिंगल स्टेप में होती है। सिंगल स्टेप का मतलब क्या होता है कि मान लो, अ, REAGENT से, REAGENT ने SUBSTRATE से अटैक किया और डायरेक्ट प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो गया, ठीक है। पर ऐसा जनरली नहीं होता, ऑर्गेनिक रिएक्शंस में आपको जनरली एक इंटरमीडिएट स्टेज बनती है, ठीक है। तो जो इंटरमीडिएट स्टेज बनती है, अ, हम उसको ट्रांजिशन स्टेट भी कहते हैं, ठीक है। तो बोल सकते हो कि सबसे पहले अगर आप जैसे इस रिएक्शन को देखो, C H three, C H two और सी एल है, ठीक है, ये आपका SUBSTRATE है। इसके साथ जैसे कि ओ एच एक REAGENT है, तो जब ये ओ एच, अ, बोल सकते हो कि इसे, इससे रिएक्ट करेगा, जब ये ओ एच इससे रिएक्ट करेगा तो होगा क्या, सी एल निकाल देगा। तो ऐसा तो नहीं है कि डायरेक्ट पहले, अ, सी एल निकल गया और डायरेक्ट ओ एच अटैच होकर डायरेक्ट वो प्रोडक्ट बन गया, नहीं। पहले क्या होगा, ओ एच उस सी एल को हटाएगा, फिर वो बोल सकते हो कि ये बोल सकते हो एक ट्रांजिशन स्टेट या इंटरमीडिएट टाइप का कुछ बनता है, वो आपका कार्बोकैटायन बन गया, ठीक है, आपका सी एल अलग हो गया। अब उसके बाद अगले स्टेप में आप देखिएगा कि ओ एच, पहले तो वो ओ एच सी एल को निकालेगा तो वो निकल गया, तो एक इंटरमीडिएट स्टेज बन गया। उसका अगले स्टेप में आपका ये ओ एच इस के साथ अटैच हो जाएगा, ओ एच आपका नेगेटिव या आपका पॉजिटिव है, क्योंकि पहले कार्बोकैटायन बनाना जरूरी होता है, तो कार्बोकैटायन बनाने के बाद तब जाकर आपका ये प्रोडक्ट बन गया, ठीक है ना। अब जैसे कि आप ये समझो कि आप जा रहे हो कहाँ से कहाँ, हम्म, ऐसा समझो कि आप जा रहे हो दिल्ली से मुंबई, जब आप दिल्ली से मुंबई जाते हो तो क्या आप डायरेक्ट मुंबई पहुँच जाते हो, या बीच में आपको कुछ इंटरमीडिएट स्टेशंस मिलते हैं ना? जैसे मान लो आप दिल्ली से आप रास्ते में जा रहे हो तो आपको मान लो कोई जगह मिली है तो आप वहाँ रुके, फिर उसके बाद रास्ते में फिर और कोई जगह मिली, फिर वहाँ रुके, उसका फिर आप आगे जाके फाइनली आप पहुँचते हो। बहुत सारे स्टेप्स होते हैं, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि जो भी आपका दिल्ली जहाँ से आप स्टार्ट हुए और फाइनली आप बॉम्बे पहुँचे, तो उसके बीच में आपको बहुत सारे स्टेशंस मिले, तो आपके लिए क्या है, वो आपके लिए एक ट्रांजिशन स्टेट है जहाँ पे आप रुके हो, उसके बाद फिर आप फाइनली प्रोडक्ट तक पहुँचे हो जहाँ आपको पहुँचना है। तो ये आपको ऑर्गेनिक में आपको जनरली ये टर्म्स बहुत मिलेंगी कि क्या होता है इंटरमीडिएट, ठीक है, ट्रांजिशन स्टेट क्या होता है, ये आपको हो सकता है फिजिकल केमिस्ट्री में मिलेंगी, ठीक है। अब उसके बाद देखो, अगर हम बात करें, देखो most of chemical reaction are more than one step. Generally आपको ज़्यादातर जो CHEMICAL REACTION मिलेंगी वो एक या एक से ज़्यादा स्टेप्स में मिलती हैं, उन्हें बोलते हैं हम कॉम्प्लेक्स रिएक्शन, ठीक है। एक होता है एलिमेंट्री, एलिमेंट्री का मतलब होता है जो सिंगल स्टेप में हो जाती हैं, पर आपको ज़्यादातर जो ऑर्गेनिक रिएक्शंस होती हैं आपको कॉम्प्लेक्स ही मिलेंगी, जो कि सिंगल स्टेप में नहीं होगी, वो मल्टीपल स्टेप्स में होती है। And takes place by intermediate which may be isolated और नॉट. हम बोल सकते हो कि उनको किसी को ना आइसोलेट नहीं कर सकते। ऐसा नहीं है कि आप जैसे मान लो बीच में कोई रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बन रहा है, ठीक है, बीच में वो ट्रांजिशन स्टेट हुआ तो आप उस ट्रांजिशन स्टेट को रोक नहीं सकते। वो ट्रांजिशन स्टेट आपको बोल सकते हो कि दिखेगा तो सही, पर आप उसे रोक नहीं सकते, वो तुरंत प्रोडक्ट में कन्वर्ट होने के वक्त भागेगा। These intermediate are short live. ये जो इंटरमीडिएट होता है बहुत ही शॉर्ट होता है और बहुत ही रिएक्टिव होता है। ऐसा नहीं है कि वो बहुत फास्ट, मतलब बोल सकते हो कि ऐसा नहीं कि वो रुकेगा, आप उसे देख पाओगे प्रॉपर, फिर वो आगे बढ़ेगा, या आप उसे रोक सकते हो उस, उसी स्टेट पे, नहीं। तो इंटरमीडिएट जो होता है बहुत ही शॉर्ट, छोटे समय के लिए होता है, बहुत ही रिएक्टिव, बहुत तेज़ी से हो जाता है, ठीक है। फिर आगे बात करें कि जो रिएक्शन मैकेनिज्म होता है एक हाइपोथेटिकल कॉन्सेप्ट है। जो, जो भी आपको मैं बता रहा हूँ कि मान लो कोई REAGENT है प्लस SUBSTRATE से अटैक हुआ, वो ट्रांजिशन स्टेट में आया, इंटरमीडिएट बना, फिर वो इंटरमीडिएट बना, तब जाके वो फाइनली किसमें प्रोडक्ट में कन्वर्ट हुआ, ऐसा नहीं है। आ, मतलब जो भी ये चीज़ें हैं वो एक हाइपोथेटिकल कंसेप्ट है, ठीक है। The best mechanism is that which explain all experimental fact satisfactorily. मतलब अगर कोई भी ये मैकेनिज्म हो रहा है, अगर वो कोई भी बंदा उसे प्रॉपर सेटिस्फाई लाइक, सेटिस्फैक्शन लाइक वो बता दे रहा है कि भाई जब ये रिएक्शन होगी तो आपको कार्बोकैटायन बनेगा, कार्बोएनायन बनेगा, तो हाँ ओके है। ऐसा नहीं कि वो कुछ ऐसा बोल रहा है जो बिल्कुल समझ ही नहीं आए, तो वो गलत है, ठीक है ना। जैसे कि मैं बोलूँ आप जा रहे हो, किसी ने बोला कि भाई मैं दिल्ली से मुंबई गया, दिल्ली से बॉम्बे गया, तो जब दिल्ली से बॉम्बे जाऊंगा तो एक बंदा बोल रहा है कि भाई मैं दिल्ली से जब बॉम्बे गया तो रास्ते में मुझे ना रांची मिला था, रांची से मैं पहुंचा कहाँ, आपका जो बॉम्बे पहुंचा, ठीक है। और एक बंदा बोल रहा है कि भाई मैं दिल्ली से जब बॉम्बे जा रहा था तो रास्ते में मुझे कोटा स्टेशन मिला। तो कुछ ऐसी बातें लॉजिकल, जैसे कि मान लो ये पॉसिबल है क्या कि वो रांची किससे जाए, भाई रांची का तो रूट ही नहीं है। तो उसी तरह से जब भी कोई CHEMICAL REACTION होती हैं तो CHEMICAL REACTION से वो प्रोडक्ट बनता है, तो कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो पॉसिबिलिटी हैं और कुछ हो ही नहीं सकता, तो जो हो नहीं सकता तो उसको तो हम गलत मानेंगे भाई।
और एक्सपेरिमेंटल प्रूफ के साथ अगर दिख रहा है कि हाँ भाई इसकी बातें काफ़ी हद तक सही हैं तो हम उसको सही मानते हैं। तो बेसिकली एक हाइपोथेटिकल प्रॉपर प्रॉपर बोल सकते हो सही नहीं है, पर ये हाइपोथेटिकल एक है, ठीक है। फिर बोल रहा है कि जो REAGENTS होते हैं, मैं REAGENT की बात कर रहा हूँ, the reactant which has greater energy takes aggressive part initiate reaction. मतलब SUBSTRATE बताया मैंने, वो शांत बैठा होता है, रिएक्शन को आगे कौन बढ़ाता है, वो REAGENT ही तो होता है। तो बोलना चाह रहा है कि REAGENT वो होता है जिसके पास एनर्जी ज़्यादा होती है, वो बहुत जल्दी CHEMICAL REACTION में टेक पार्ट करता है और रिएक्शन को इनिशिएट करता है, ठीक है। अब जैसे कि ये देखो आर एक्स है, ठीक है, ये कोई ऑर्गेनिक SUBSTRATE है और ये आपका एन ओ एच है। आ, देखो एन ओ एच, ठीक है, यहाँ पे जो ओ एच है ये क्या करेगा, बोल सकते हो कि पानी में जाते ही, पानी में जाते ही क्या करेगा, वो ओ एच निकल के आप बोल सकते हो इसके साथ अटैक करेगा, इसके साथ अटैक करेगा और बोल सकते हो कि ये एक्स को निकाल देगा और वो ओ एच के साथ आर के साथ अटैच हो जाएगा। तो ये पॉसिबिलिटी होंगी, ठीक है ना। फिर आगे हम बात करें कि जो REAGENT होते हैं, ये एक केस हो गया। अब दूसरा केस ये देखो ज़रा, दूसरा केस ये पॉसिबल है कि जैसे मान लो ये आर एक्स है, ये एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है, ये नॉन पोलर है, ठीक है, और फिर ये एक ऑर्गेनिक कंपाउंड टू है और ये पोलर है। तो आप, आप कैसे पहचानोगे कि कौन सा SUBSTRATE होगा कौन सा REAGENT? जब भी किसी CHEMICAL REACTION में अगर एक सब्सटेंस, दो सब्सटेंस दे रखे हैं, उनमें से अगर एक पोलर और एक नॉन पोलर हो, तो पोलर वाला क्या होगा, वो REAGENT होगा, क्योंकि पोलर पानी में जाते ही वो बोल सकते हो उनके आयंस प्रोड्यूस होंगे और आयंस प्रोड्यूस होने के बाद वो उससे रिएक्ट करेंगे और रिएक्शन को आगे बढ़ाएँगे। हमने क्या बात की थी, REAGENT वो होता है जो बहुत तेज़ी से रिएक्शन में टेक पार्ट करता है, ठीक है ना। तो ये आगे जाके आपका प्रोडक्ट बन जाएगा, ठीक है। अब हम बात करें कि REAGENT के टाइप्स क्या क्या होते हैं। तो देखो भाई, जो REAGENTS होते हैं, TYPES OF REAGENTS में दो टाइप्स के हैं, ठीक है। हाँ, तो TYPES OF REAGENT भाई mainly two types of REAGENTS होते हैं। पहला क्या है, ELECTROPHILE। ELECTROPHILE का मतलब बोल सकते हो कि ये इलेक्ट्रॉन लविंग है। इलेक्ट्रॉन लविंग, आप जैसे मान लो किसी को इलेक्ट्रॉन से प्यार है, इसका मतलब क्या है, अब कोई बंदा किसी से प्यार तभी करता है जब उसके पास किसी चीज़ की कमी हो। तो यहाँ पे बोल सकते हो कि ये इलेक्ट्रॉन लवी है, लविंग है, इसका मतलब इस पर थोड़ा पॉजिटिव चार्ज है जिसकी वजह से वो इलेक्ट्रॉन लविंग का काम करता है। तो देखो ये एक तरह से इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, इनके पास इलेक्ट्रॉन की कमी हो तभी वो इलेक्ट्रॉन से प्यार करता है। Act as Lewis acid, may have positive charge और वेकेंट ऑर्बिटल, मतलब इनके पास पॉजिटिव चार्ज होता है तभी वो नेगेटिव चार्ज की ओर अट्रैक्ट होते हैं, तभी वो प्यार करते हैं। फिर attack on site of high electron density, nucleophile site, तो बोल सकते हो कि जिनके पास न्यूक्लियस ज़्यादा मतलब पॉजिटिव चार्ज है वहीं पे ये ELECTROPHILE अटैक करता है, ठीक है। और फिर ये कौन-कौन से एग्जाम्पल ये देख लीजिए।
H plus, X plus, C L plus, R plus, N O two plus, N O plus, S O three H plus, ठीक है। ऑल कैटायंस चार्ज, जितने भी कैटायंस होते हैं वो सारे के सारे क्या होते हैं, ELECTROPHILE, क्योंकि उन पर पॉजिटिव चार्ज होता है वो, ठीक है, तो वो नेगेटिव चार्ज को अट्रैक्ट होंगे। अब आगे एक्सेप्ट किन किन पे नहीं, मतलब किन किन पे नहीं हो सकता, मतलब कौन कौन ELECTROPHILE का काम नहीं कर सकता, जैसे कि ये जितने भी आपका जो पहले ग्रुप के एलिमेंट्स होते हैं वो सेकंड ग्रुप के एलिमेंट्स होते हैं, और ये जो एल्युमिनियम होता है, ये सारे के सारे क्या होते हैं, मतलब सारे के सारे ELECTROPHILE की तरह बिहेव नहीं करते। जनरली सारे कटायन तो ELECTROPHILE हैं, पर एक्सेप्ट इनको छोड़ के, ठीक है ना। अब हम आगे बात करते हैं कि जो न्यूट्रल, न्यूट्रल ELECTROPHILE होते हैं, न्यूट्रल ELECTROPHILE वो होते हैं कि जिनका इनकम्प्लीट ऑक्टेट हो। क्या हो, जो ऑक्टेट कैसा हो, इनकम्प्लीट हो, मतलब उनके टोटल आठ इलेक्ट्रॉन कंप्लीट नहीं होते हैं, उन्हें बोलते हैं हम क्या, न्यूट्रल ELECTROPHILE। इन्हें भी बोल सकते हो कि आ, इन्हें भी इलेक्ट्रॉन से प्यार होता है, ठीक है, पर इनके पास इनकम्प्लीट इलेक्ट्रॉन, इसलिए इन्हें इलेक्ट्रॉन से प्यार होता है। फॉर एग्जांपल देख लीजिए सी एच थ्री, अगर देखोगे सी एच थ्री तो सी के पास चार, मतलब एक तरह से कंप्लीट नहीं होता। आ, इनकी बात करें, इनकी बात करें एन एच टू की, तो ये बेसिकली इनका ऑर्बिटल जो होता है वो वेकेंट होता है, इसकी वजह से इन्हें बोल सकते हो कि इलेक्ट्रॉन से प्यार है। अब उसके बाद आगे देखते हैं क्या, NUCLEOPHILE। NUCLEOPHILE क्या होते हैं, तो NUCLEOPHILE का मतलब क्या है, न्यूक्लियस लविंग है। न्यूक्लियस लविंग मतलब इनके पास नेगेटिव चार्ज होगा। मैंने बोला भाई कोई किसी से प्यार तभी करेगा जब उसके पास दूसरी चीज़ कम हो, तो यहाँ पे NUCLEOPHILE का मतलब क्या है कि न्यूक्लियस लविंग है, ठीक है। इलेक्ट्रॉन रिच REAGENT है, इनके पास इलेक्ट्रॉन ज़्यादा होगा इसलिए वो पॉजिटिव साइड की तरफ अट्रैक्ट करेंगे, ये इलेक्ट्रॉन पे डोनेट कर देते हैं। Act as a Lewis base, ये जो इलेक्ट्रॉन डोनेट कर सकते हैं वो लिविस बेस की तरह एक्ट करते हैं। आइदर हैज़ नेगेटिव चार्ज और लोन पेयर, इनके पास या तो इलेक्ट्रॉन का लोन पेयर होगा या तो नेगेटिव चार्ज होगा, तभी वो पॉजिटिव की तरफ अट्रैक्ट होंगे। फिर चार्ज अनायंस, इन पे नेगेटिव चार्ज होता है, हमने उस पर पढ़ा ना, ELECTROPHILE पे कैटायन चार्ज होता है, पॉजिटिव चार्ज, ठीक है। तो फिर उसके बाद एग्जांपल देख लीजिए, H minus O, H minus, R O minus, X minus, ठीक है। फिर न्यूट्रल ELECTROPHILE और NUCLEOPHILE होते हैं, तो इनके पास भी देखो आपको लोन पेयर दिखेगा। हमने उसमें क्या पढ़ा था, न्यूट्रल ELECTROPHILE में, उसमें इलेक्ट्रॉन की कमी थी, उनका ऑर्बिटल जो था वो वेकेंट था। इसमें आपको साफ साफ दिखेगा कि इलेक्ट्रॉन पेयर है, इलेक्ट्रॉन पेयर है, ठीक है ना। फिर आप ये देख लीजिए, इस पर भी आपका दो इलेक्ट्रॉन दिखने वाला है, यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन दिखा दिए, तो सारे के सारे क्या हैं, न्यूट्रल, ठीक है। हाँ जी, बाकी आपको नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे, ठीक है, ओके।